कि डियर स्टुरेंट्स हमने रिफ्रेक्टिंग टेलिस्कोप पढ़ा था जिसमें जो ओब्जेक्टिव होता था वह लार्ज अपेरचर और लार्ज फोकल लेंद का होता था डाइग्राम के अगर हम बात करें तो यह ओब्जेक्टिव लेंद्स था और इधर था आई पीस द होगा कि एक तो फोकल लेंद्स जादा होने से उसका मैगनीफिकेशन बड़ रहता तो जो मून है जिसकी भी हम इमेज बनाना चाहरे है उससे लाइट अती फोटा अगर होताओ पीकम लेंट को क्लेक्ट कर पाता और लाइट कम को क्लेक्ट करनें का मतलग यह है उस object की जो image बनती वह बलैड image बनती मतलब चमकिली जो या फिर ब्राइट image नहीं बनती उसकी तो इमेज ब्राइट बने अच्छी बने इसलिए जादा से जादा light यहां से जो आ रही हैं उसको क्लेक्ट न चीए इसलिए हम इसकी size बड़ा अब लेकिन बड़ा लेने से इसमें कुछ प्रोब्लम से हैं क्या क्या प्रोब्लम है देखो ओब्जेक्टिव लेंज को लाज साइज का लेने से तो कुछ प्रोब्लम क्रियेट हुई इन प्रोब्लम को दूर करने के लिए फिर हमने दूसरा टेलिस्कोप काम में लिया जिसक एसोसीएट विद लार्ज ओबब्जेक्टिव लेंस क्टेर है अग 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 और अग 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 ऑज ऑब जेक्टिव लैं तेस यह दूप प्रोब्लम यह है कि लार्ट आपयरिकर का जो लेंस बनाना यह सबसी मुश्किल काम होता है विकोज जो lens होता है उसमें हम दो सरपेस होती हैं दो spherical सरपेस होती हैं तो इसको manufacture करना बनाना बहुत मुश्किल होता है clear है तो सबसे ही first problem थी difficult to manufacture तो इसको बनाना मुश्किल था काफी दिक्कत आती है बड़ा lens बनाने में तो पर्स प्रोब्लम यह थी second problem थी कि lens जो होता है वह काफी कोस्टली होता है महेंगा होता है clear है third problem थी इस में अब बड़ा lens अगर हम बना भी लें तो उसको जब उस ट्यूब में लगाते हैं तो उसको लगाना भी काफी मुश्किल होगा क्योंकि एक तो बहुत हैवी हो जाता है बारी होता है lens तो थर्ड प्रोब्लम थी difficult to to be held mechanically क्योंकि काफी हेवी होता है lens इसलिए उसको किसी भी पॉइंट के बीच में जब हम fix करेंगे ट्यूब पर तो उसको लगाना भी काफी मुश्किल काम होता है clear है यह था उसके बाद जो सबसे बड़ी प्रोब्लम थी वो थी spherical aberration यह क्या होता है इसको समझते हैं देखो aberration देखो spherical aberration क्या होता है उसको अलग से हम समझते हैं एक प्रोब्लम और थी इसमे chromatic aberration दोनों को detail में समझेंगे अभी chromatic aberration तो पहले तो aberration का मतलब होता है default या फिर उसमें दोस्त कहीं है clear है तो क्या होता है spherical aberration उसको समझते हैं देखो तो यह पांच difficulty भी large objective लेने से तो देखो हमने पढ़ाता अगर कोई small aperture का thin lens होता है यह optical axis है तो principal axis के parallel जब भी light rays आती थी तो वह focus पे converge होती थी clear है यह तो था ideal case ideal case का मतलब यह है कि जो aperture है lens का वह small होना चाहिए और lens ठीक होना चाहिए लेकिन इस telescope में हम जो lens यूज कर रहे थे वह लैंस जो था वह लार्ज लैंस था और उसकी फोकल लैंस थी वह भी ज्यादा थी तो उस case में क्या होता है देखो अगर lens बड़ा होता है तो उस case में क्या प्रोब्लम होती उसको समझते हैं तो यह lens अगर बड़ा है तो यह लाइट रेज जो principle axis के या optical axis के पास में होती है उनको तो हम कहते थे पैर एक्सियल रेज क्लिर है पैर एक्सियल रेज तो यह पैर एक्सियल रेज ऐसे आती है और इसको यह focus पे converge कर देता है तो यह focus है फोर पैर एक्सियल रेज लेकिन जो light रेज यहां पर आती है optical axis से दूर आती है उनको हम बोलते थे marginal raise इस्टार्टिंग में पढ़ा था हमने चेप्टर के marginal raise यह वाली तो इनको क्या करता है lens जो है वो पहले converge कर देता है यहां पर तो अब होगा क्या इससे देखो यह वाली जो light है वो यहां पर converge हो रही है यह वाली जो light है तो यह वाली light यहां पर converge हो रही है यह वाली light यहां पर converge हो रही है इसका मतलब यह है कि इनकी जो image है वो तो यहां पर बनेगी इनकी जो image है वो यहां पर बनेगी तो इससे होगा क्या जैसे support यह light यहां पे कनवर रहेंगी कुछ यहां पर कनवर हो जाएंगी तो उससे होगा क्या इस मूंकी इमेज है वो एक particular point भी fix नहीं हो पाएगी तो उसके जो image है वो bright नहीं बन पाएगी blood image बनेगी धुंदली बनेगी मतलब यहां पर भी बनेगी कुछ यहां पर भी यहां पर भी यहां पर भी तो इस वाले abrasion को हम बोलते हैं spherical abrasion clear है यह किस की वज़े से हुआ इस lens की shape की वज़े से हुआ अगर यह छोटा lens होता देखो छोटा lens अगर है तो इस सारी जो rays है इनको हम paraxial rays ही consider करेंगे तो इस सारी point भी आ जाती है यहां पर यह तो सारी paraxial है तो इस case में जो image है वो bright बनती clear है तो यह है अपना spherical abrasion तो इस की वज़े से है due to large shape या due to shape clear है यह जो abrasion होता है यह lens में भी होता है और mirror में भी होता है lens प्लस mirror दोनों में होता है यह उसके बाद हम बात करते हैं chromatic abrasion यह भी देखो काफी समझने वाली चीज है इसको समझते हैं क्या है इसको note करते रहना इन चीजों को chromatic abrasion को समझते हैं आप किदर देखो chromatic का मतलब यह जो abrasion है यह color की वज़े से है chromatic मतलब color से कैसे है उसको समझते हैं इदर देखो तो मालों यह लेंज से अपने पास कि अ कि अ कि इस लेंज से इस लेंज पर वाइट लाइट आ रही है कि यह वाइट लाइट है जैसे मानों सन की अगर अपने को इमेज लेनी तो सन से वाइट लाइट आती है और वाइट लाइट जो होती है उसमें सेविन कलर होते हैं जिसको हमने पढ़ाता विब ग्योर क्लियर है अब होगा क्या देखो जैसे यह लाइट इस लेंज की पर जाएगी तो लाइट का डिसफर्शन हो जाएगा मतलब जो लाइट है यह सब अलग-अलग साथ कलर अपने को अलग-अलग दिखाई देने लग जाएंगे जैसे हमने प्रीजम में भी पढ़ा था अगर आपको यादो यह प्रीजम था इसके पर जैसे वाइट लाइट आती थी तो यह सेवन कलरों में डिवाइड हो जाती थी ऐसे clear है सबसे कम जो डिविशन होता था वो रेड कलर का होता था सबसे ज़्यादा जो डिविशन है वो वो वोलेट कलर का होता था यह हम पढ़ चुके हैं already clear है तो अब देखो होगा क्या तो जैसे यह वाइट लाइट इसक्यूपर आती है तो अब यह जो लाइट है यह अलग-अलग कलर में split हो जाती है तूट जाती है और अलग-अलग कलर का जो डिविशन है वो अलग-अलग होगा तो सबसे कम जो डिविशन होगा वो वो वोलेट का होगा तो सबसे ज़्या पादर डेवेशन होगा वो वोलेट का होगा बाकी की जो इनकी बीच में होगे तो अब होगा क्या देखो इस Case में अगर मान लो यहाँ पर यह red यह white light है moon तो उसकी जो image बनेगी यहाँ पर वो red दिखेगी यहाँ पर violet दिखेगी यहाँ पर बाकी की जो color है वो दिखेगी तो कहने का मतलब यह है वो object अपना जो white था वो अब अपने को clear white नहीं दिख पाएगा तो इस case में भी जो image बनती है वो blood image बनती है clear है तो इस abrasion को हम बोलते है chromatic abrasion यह जो abrasion होता है यह केवे lens में होता है यह mirror में नहीं होता है mirror में क्यों नहीं होता है ज़र देखो यह मान लो mirror है तो mirror में light आती है तो वो वो वापस उदर ही चली जाती है उसका split वो होई नहीं पाती है clear है क्योंकि split light तब होती है जब वो prism में या फिर lens में जाए एक चीज़ा अगर आप यहीं से समझना चाहूँ इसको देखो आप prism भी consider कर सकते हो छोटा छोटा इसमें एक prism ये बन गया दूसरा prism ये बन गया इस type से भी आप इसको समझ सकते हो clear है तो ये है अपना chromatic abrasion तो दूबारे से देखो जो reflecting telescope था उसमें हम large aperture का objective lens ये उसमें कुछ problems आई अपने पास first problem थी difficult to manufacture मतलब उसको बनाना काफी मुश्किल था second था ये काफी महेंगा पड़ता था third problem थी कि इसको held करना मुश्किल था फोर था spherical abrasion और fifth था chromatic abrasion इस्पेरिकल abrasion में क्या होता है किसी भी object की एक particular जगह पे image नहीं बन पाती है और chromatic abrasion ही होता है कि अलग-अलग color की image है वो अलग-अलग जगह बन जाती है जिससे object अपने को clear दिखाई नहीं देता है thank you